अब फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं याला ब्लॉकचेन के बारे में, जहां पे इसकी टेस्टनेट चल रही है। ऑलरेडी अपने टेलीग्राम ग्रुप के अंदर यहां से 15 से 20 दिन पहले मैं इसको शेयर कर चुका हूं। तो दोस्तों, अगर टेलीग्राम ग्रुप के अंदर नहीं जुड़े हो ना, तो आप लोगों से बहुत बड़ी मिस्टेक्स हो रही हैं। आप जो है वो अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स को यहाँ पे मिस कर दे रहे हो। सोनिक के अंदर 200 मिलियन डॉलर का, सॉरी 200 मिलियन टोकन्स का एयर ड्रॉप रखा गया है, जो फैंटम से सोनिक के अंदर जा रहा है। वहीं हम सोनियम को कर रहे हैं, वहीं हम सैलो की अल्फोजा कर रहे हैं, साथ ही साथ जो है वो हम कर रहे हैं यहाँ पे बेराचेन कर रहे हैं, हम कर रहे हैं यहाँ पे पैल की टेस्टनेट कर रहे हैं। हम मल्टीपल टेस्टनेट्स को यहाँ पे ट्राई कर रहे हैं, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी पहले भी वीडियोस क्रिएट करी हुई है। अब एक नई टेस्टनेट है, इसका नाम है याला, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे प्रोजेक्ट ने मार्केट से अच्छा खासा पैसा भी रेस किया है। अगर आप एब्स्ट्रैक्ट की टेस्टनेट नहीं कर रहे हो ना, तो करने लग जाओ, आपका जो है अच्छा खासा प्रॉफिट वहां से हो सकता है। कोई भी रेफरल्स नहीं लगते हैं एब्स्ट्रैक्ट की ब्लॉकचेन के अंदर। तो make sure Telegram channel join कर लेना, ऐसी अपडेट्स आपको सबसे पहले वहीं पर देखने के लिए मिलती रहती हैं। तो सिंपली दोस्तों, आपको लेके चलता हूँ डेस्कटॉप की स्क्रीन के अंदर, जहां पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे यहाँ पे याला की टेस्टनेट्स के बारे में। सिंपली फ्रेंड्स, मैं हूं डेस्कटॉप की स्क्रीन के अंदर, हम बात कर रहे हैं याला फाइनेंस के बारे में। याला फाइनेंस की ऑलरेडी टेस्टनेट चल रही है, जहां पे पॉलीचेन कैपिटल और साथ ही साथ हैस्की कैपिटल ने मिलके ओवरऑल यहां पे मार्केट में सीड राउंड के अंदर ही 2024 10 अक्टूबर के अंदर 8 मिलियन डॉलर रेस किया है। I know fund ज्यादा बड़ा नहीं है, अब ब्रांड जो है वो आगे चल के हो सकता है फ्यूचर में और भी ज्यादा फंड रेजिंग करे, तो यहाँ पे आप जो है उसकी टेस्टनेट्स को ट्राई कर सकते हो। अब टेस्टनेट ट्राई करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक दिया है, तो मेक श्योर जाके उस लिंक को आप फॉलो कर लीजिए। यहाँ पे अगर आप किसी अदर लिंक को जाके फॉलो करते हो और वहां पे वॉलेट्स कनेक्ट कर लेते हो, तो हो सकता है कि आपके जो फंड्स हैं वो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हो जाए। तो ऑलरेडी जो प्रोजेक्ट है यहाँ पे बिटकॉइन की लिक्विडिटी के ऊपर काम करती है, जहां पे यू टोकन इनका स्टेबल टोकन है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो याला का why you token इनका एक स्टेबल टोकन है। इसके बारे में अगर आपको डिटेल में रिसर्च करनी है तो आप इनके व्हाइट पेपर्स को रीड कर सकते हो। हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ टेस्टनेट्स के बारे में, तो अभी हम टेस्टनेट्स को कवर करेंगे। सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है वो अपना यूनिसेट वॉलेट आप करना चाहते हो तो, या आप जो है ओकेक्स वॉलेट, दोनों में से कोई भी वॉलेट कनेक्ट कर सकते हो। ओकेक्स करना, जहाँ पे ओकेक्स के अंदर आपको सारी फैसिलिटीज मिल जाती हैं, जहाँ पे आपको अदर अदर वॉलेट डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। जहाँ पे ना आपकी टीबीटीसी की भी जो टैप रूट वाला बीटीसी है वो भी आपका यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पे आप अपना दोनों ईवीएम वॉलेट कनेक्ट कर लेना, साथ ही साथ ईवीएम वॉलेट, इथेरियम ब्लॉकचेन वाले वॉलेट्स को कनेक्ट कर लेना, और यहाँ पे टैप रूट वाला वॉलेट भी कनेक्ट कर लेना। ठीक है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ ओकेक्स, यहाँ पे हमारा ओकेक्स के अंदर रिक्वेस्ट जाएगी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ओकेक्स हमारा फटाफट से कनेक्ट हो जाएगा। दोनों ब्लॉकचेन के वॉलेट हमारे यहाँ पे ओकेक्स के थ्रू ही कनेक्ट हो गए हैं। अब करना क्या है, यहाँ पे सेकंड स्टेप के अंदर आना है दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले आपको नीड पड़ेगी फॉसेट्स की, तो मेक श्योर यहाँ पे जाके फॉसेट्स को क्लेम कर लीजिएगा। ये फॉसेट्स आपको वीकली में यहाँ पे एक बार मिलेंगे, तो यहाँ पे सबमिट्स के ऊपर मैं जैसे ही डालता हूँ तो यहाँ पे मेरे से बोल देगा कि भाई यहाँ पे आपने ऑलरेडी इसको क्लेम कर लिया है। ये देखो रिक्वेस्ट जो है वो इनने डाल दी है, रिक्वेस्ट यहाँ पे आपकी पोस्ट हो गई है। जैसे ही आप हम मेरा जो क्यू नंबर 77 में है, जैसे ही मैं यहाँ पे मेरा रिक्वेस्ट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, तो यहाँ पे मैं क्लेम करने के लिए एलिजिबल हो जाऊंगा। वहीं पर ही दोस्तों आप इथेरियम के फॉसेट भी ले सकते हो। यहाँ पे इथेरियम के लिए ये देखो ऊपर राइट साइड कॉर्नर के अंदर आपको देखने को मिलेगा इथेरियम का साइट, तो यहाँ पे आप 0.02 टोकन्स आप इथेरियम के ले सकते हो। मैं जैसे ही रिक्वेस्ट के ऊपर डालता हूँ तो ये रिक्वेस्ट भी सबमिट हो गई है, तो क्यू नंबर में मेरा आ गया है और मेरे वॉलेट के अंदर यहाँ पे इथेरियम पहुंच जाएंगे। अब मेक श्योर दोस्तों आपको फिर से क्या करना है, स्टेप टू आपका हो गया, फिर स्टेप थ्री के अंदर आना। सबसे पहले अपना Twitter हैंडल के साथ कनेक्ट करना, Twitter हैंडल के साथ यहाँ पे आपको Twitter हैंडल नाम डालना पड़ेगा, आपका काम यहाँ पे से हो जाएगा। अब बारी आती है मेटामिंट वाई यू के बारे में, जहां पे दोस्तों हमारे मेन टास्क काम करने वाले हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको लिक्विडिटी प्रोवाइड करनी है। ऑलरेडी आपको टैप रूट बीटीसी का कॉइन दे दिया जाएगा। देखो जैसे मेरे बैलेंस के अंदर यहाँ पे ऑलरेडी 0.0060 BTC है। और एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, अगर यहाँ पे आपको टोकन रिसीव नहीं होंगे तो मेक श्योर पहले अपने वॉलेट के अंदर, मतलब जो ओकेएक्स वॉलेट होगा ना आपका, बिटकॉइन का बिटकॉइन का यहाँ पे वॉलेट होगा आपका, मैं आपको दिखाता हूँ। बीटीसी के अंदर यहाँ पे आपको एटलीस्ट पे एटलीस्ट 10 से 15 डॉलर का बीटीसी इसके अंदर रख लेना, जहाँ पे आप टैप रूट के बीटीसी भी टेस्टनेट्स बीटीसी रिसीव कर पाओगे। जैसे इथेरियम में होता है ना, आपको 0.001 इथेरियम रखना पड़ता है वॉलेट के अंदर, तभी जाके आपको टेस्टनेट टोकन ही मिलते हैं। उसी तरीके से बिटकॉइन भी आप होल्ड कर लीजिएगा, आपको यहाँ पे टोकन इजीली मिल जाएंगे। मैं एक बार पेज दोबारा से रिफ्रेश कर लेता हूँ कि भाई मेरे टोकन्स यहाँ पे एक्स्ट्रा मेरे को मिले हैं कि नहीं मिले हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे क्यू के अंदर था। अभी तो नहीं मिले, हो सकता है ट्रांजेक्शन यहाँ पे क्यू के अंदर अभी भी है तो यहाँ पे हो जाएगा। ऑलरेडी मेरे वॉलेट के अंदर 0.0060 BTC के आसपास है, तो मैं यहाँ पे एटलीस्ट पहले 0.0002 BTC के आसपास मैं यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइड करता हूँ, जिसके बदले मेरे को 105 YU टोकन मिलेंगे। इसके अंदर क्रिएट वॉलेट के ऊपर हम क्लिक करेंगे दोस्तों, एक रिक्वेस्ट हमारी जाएगी जिसमें आपके वॉलेट से गैस फी कटेगी टैप रूट बीटीसी वाली, मतलब बहुत सी माइनर सी फीस होती है। तो आप जाके मैं इसको ऐड टू वॉलेट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, हमारा YU टोकन यहाँ पे लिस्ट भी हो जाएगा। ठीक है, ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे ट्रांजेक्शन स्पीड आपको देखने को मिलेगी, ये होने में आपका 10 से 15 मिनट लेगा। ठीक है, क्रिएटिंग वॉल्ट आपका हो रहा है, तो आपको कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, आपकी ट्रांजेक्शन सबमिट हो गई है। टीम जैसे इसको वेरीफाई करेगी तो आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर जाके यहाँ पे कुछ इस तरीके से, मैंने ऑलरेडी देखो यहाँ पे 280 डॉलर डिपॉजिट करे हैं, ये सपोलिया की ब्लॉकचेन वाले हैं, तो आपको कोई भी टेंशन नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्टनेट है, आपको एक भी रुपया नहीं देना है। ठीक है, तो आपको दोस्तों यहाँ पे काम हो जाएगा। B T C Y U, B T C Y U का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आपके जो है वॉल्ट्स यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगे, तो आपको आपके पोर्टफोलियो के अंदर पूरा का पूरा डेटा देखने को मिलेगा। अभी जो रिसेंटली मैंने ट्रांजेक्शन करी है वो यहाँ पे इन प्रोग्रेस में है, आप यहाँ पे देख सकते हो इन प्रोग्रेस जैसे ही यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पे पोजीशन के अंदर आपको यहाँ पे आके दिखाई देगा हम लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए एलिजिबल हैं। अब बारी आती है बैरीज की। दोस्तों यहाँ पे आपको एयर ड्रॉप किस बेसिस के अंदर मिलेगा वो यहाँ पे डिसाइड करेगा। यहाँ पे आपको एयर ड्रॉप मिलेगा आपकी बैरीज के ऊपर। यहाँ पे आपको daily by daily check in करना है, चेक इन करने के बदले आपको बैरीज मिलेंगी। यहाँ पे आप बैरीज इकट्ठा करोगे, ये बैरीज आपकी डिपेंड करेंगी कि आपको जो है वो कितना एयर ड्रॉप मिलेगा।
ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो one lakh forty seven thousand five hundred fifty three users ने अप्लाइड कर लिया है, जिसमें से मेरी रैंक आप देख सकते हो fourteen hundred fourteen thousand nine hundred forty के आसपास चल रही है। और यहाँ पे आप डेली बाय डेली एक बेरीज को क्लेम कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे आपको डेली बाय डेली एक लकी ड्रॉ भी ओपन करने के लिए मिलता है, तो आप जाके इसको भी फॉलो कर सकते हो लकी ड्रॉ को। और बाकी के जो इनके गैलेक्स के टास्क हैं वो आप कर लीजिएगा, लेयर थ्री के जो टास्क हैं वो आप कर लीजिएगा। बाकी आप जो है वो इनको Twitter हैंडल्स के अंदर फॉलो करके रख लीजिए, जहां पे आपको इनके एडिशनल जितने भी टास्क हैं वो आपको दिखाई देंगे, आप उनको डेफिनेटली कवर कर लीजिएगा ताकि जो है वो आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट्स एंजॉय कर पाओ इन फ्यूचर के अंदर। तो आप यहाँ पे देख लो याला की टेस्टनेट्स को कौन कौन फॉलो करता है। ऑलरेडी न्यूबिट के साथ इनका पार्टनरशिप है। ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पे स्टिंग साइकिल के साथ काम कर रहे हैं, सर्कल के साथ काम कर रहे हैं। वहीं थोड़ा सा और नीचे आता हूँ तो यहाँ पे आप प्रोजेक्ट को देख सकते हो। प्रोजेक्ट देखो बिट बिटकॉइन, ये एक हो सकता है कि यहाँ पे आ, मीडिया हो कोई, ठीक है, जो एएमए वगैरह सेशन करवाते हैं। बाकी आप यहाँ देख सकते हो पॉलीचेन कैपिटल, याला और न्यूबिट के साथ इनका जो है वो कोलैबोरेशन है। ऑलरेडी प्रोजेक्ट जो है वो अच्छा खासा यहाँ पे फंडेड भी है, मतलब आठ डॉलर के आसपास फंड भी रेस किया है, तो कोई बुरी बात नहीं है। यहाँ पे प्रोजेक्ट ने अच्छा खासा फंड भी रेस किया, आप इसके अंदर काम कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी रुपये का आपको इन्वेस्टमेंट इसके अंदर नहीं करना है। तो आई होप फ्रेंड्स यहाँ पे आप समझ गए होंगे किस तरीके से यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट के अंदर काम करना है, किस तरीके से प्रोजेक्ट जो है वर्क करता है। और अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी होती है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हो, वरना Telegram Channel तो आप लोगों के सामने खुला ही है। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, वीडियो एंड करते हैं, धन्यवाद।